Welcome everyone to our YouTube channel आज के विडियो में 4 year series ये unit का 6th problem study करेंगे तो question आपके सामने है देखो question में क्या लिखा है question में लिखा है sketch the function यहाँ पे एक function दिया है जो की एक बहुत बड़ा function है number of students ऐसे type की function देखके confused होते है उनको लगता है कि यह बहुत difficult problem है और उसके वज़े से वो solve नहीं करते है function में लिखा है f of x equal to यहाँ पे 4 parts दिये है 0, 1 plus x, 1 minus x and 0 और सबका limit दिया है 0 के लिए है minus 2 less than or equal to x less than or equal to minus 1 1 plus x के लिए है minus 1 less than x less than 0 1 minus x के लिए है 0 less than x less than 1 and last 0 के लिए है 1 less than x less than 2 ठीक है तो यह function दिया है और हमें यहाँ लिखा है sketch the function मतलब यह function को हमें sketching करके graph के थूँ हमें check करना पड़ेंगा कि given function, even function है कि odd function है क्योंकि उसी से हमें पता चलेंगा कि जो 4 year series है उसमें क्या-क्या parts find out करेंगे यहाँ पे हमें 4 year series भी find out करना है लिखा है also find the 4 year series और यह problem important problem है इसके पहले number of times exam में आ चुका है देखो year लिखा है winter 6, winter 7 summer 13, summer 17 में exam में आ चुका है अगर यह problem फिर से repeat होता है तो आपको full marks दे सकता है उसके लिए आपको ऐसे problem की practice करना पड़ेंगा तो चलो हम यहाँ पे solve करना start करता है सबसे पहले जो given function है वो हम यहाँ as it is लिख लेंगे तो हम यहाँ लिख लेंगे given function is given function जो दिया है वो हम यहाँ लिख लेंगे तो एक काम कर लेंगे हम यह function को यहाँ से copy कर लेते है और यह हम यहाँ लिख लेते है ठीक है कि ये given function, even function है कि odd function है, तो हमने check करने के लिए यहाँ पे 2 axis draw कर लेंगे, that is x axis and y axis, तो चलो हम यहाँ पे draw करेंगे, तो सबसे पहले यह हम बना देंगे x axis, देखें, यह बन गई x axis, ठीक है, और अब बना देंगे y axis, तो यह देखें, यह हमने बना दिये y axis, ठीक है, और जो है, यहाँ पे arrow head देंगे, ठीक है, यह x axis, यह है, ठीक है, और यह y axis है, यह है origin, ठीक है, origin से इधर हम यहाँ ले लेंगे 1, और यहाँ लेंगे 2, ठीक है, उधर plus में, origin से इधर, इधर हम लेंगे minus of 1, और यह हम लेंगे minus of 2, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो limit है, अगर आप चेक करेंगे, देखो, यहाँ पे 1 से लेके 2 ठक है, plus में है, तो यह इधर, और यह minus 1, minus 2 लिखा है, तो वो इधर, ठीक है, तो minus 1, minus 2 के लिए, देखो, यहाँ पे f of x का value 0 है, तो आपको इधर कुछ भी शो नहीं करना है, और 1 से लेके 2 के लिए f of x का value क्या है, 0 है, देखो, 1 से लेके 2 के तरफ, जो है, यहाँ पे 0 है, तो इधर भी आपको कुछ शो नहीं करना है, लेकिन अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे, देखो, यहाँ पे 1 प्लस x जो function है, उसका लिमिट है, minus 1 to 0, and दूसरा 0 to 1 के लिए 1 minus x है, ठीक है, तो 0, देखो, 0 to 1 के लिए, देखो, 0 to 1, इधर 0 है, इधर 1 है, ठीक है, तो इधर यह function, 1 minus x function यह side में जाएंगा, बनाते हैं, देखो, किस तرा से यह बनता है, देखो, यह इधर एक बनेगा, ठीक है, यह 1 plus x के लिए है, और इधर एक बनेगा, यह 1 minus x के लिए है, ठीक है, देखें, इस सरा से, यह 1 plus x क्योंगी, यहाँ पर minus 1 to 0 के लिए, minus 1 to 0 के लिए function है 1 plus x देखो y is equal to 1 plus x के लिए ये side में और y is equal to 1 minus x के लिए ये side में 1 minus x के लिए 1 minus x के लिए 0 to 1 है तो देखो 0 to 1 के लिए इधर आया 1 minus x वाला तो यहाँ पर यह जो हमने यहाँ पर graph जो बनाया यह हमने sketching जो किया है इससे क्या समझ में आता है इससे हमें यह समझ में आता है कि यह graph symmetrical है about the y axis और अगर graph symmetrical about the y axis है इसका मतलब जो given function है वो एक even function है क्योंकि हमने इसके पहले जो even and odd function की उपर एक जो special video बनाये थे वो video आप देख लिजेगा उसमें हमने बताये थे कि अगर जो graph है अगर वो symmetrical about the y axis हो तो given function even function होता है लेकिन अगर graph symmetrical about the origin है तो given function odd function होता है ठीक है तो फिलाल यहाँ पे symmetrical about the origin नहीं है symmetrical about the y axis है it means given function is a even function तो ऐसे में हमें यहाँ पे statement में लिख लेना है चलो लिख लेंगे तो यह हमने statement में लेका है the graph of f of x is symmetrical about y axis in the interval minus 2 to 2 देखो minus 2 से लेके 2 तक यह जो हमको system दिया है यह इसका जो हमने graph बनाया है वो symmetrical about the y axis है तो therefore हम यहाँ पे लिख लेंगे therefore function f of x is an even function ठीक है यह हमने यहाँ पे लिख लिया है कि जो function f of x है वो एक even function है और अगर यह even function है तो इसका मतलब हमें bn find out नहीं करना है bn 0 हो जाएंगा so therefore bn equal to 0 bn 0 हो जाएंगा यह बहुत important चीज है यह conclusion हमने निकाला है क्योंकि 3 चीज़े होती है जब आप 4-year series तयार करते हैं तो 3 चीज़े find out करना होता है a0, an and bn तो यह a0, an, bn यह depend करता है कि function कौन सा है उसी के according जैसे अगर for example given function अगर odd function है अगर odd function है तो a0 और an 0 हो जाता है और सिर्फ bn find out करना रहता यह वाला लेकिन अगर given function even function हो तो आपको bn 0 करना होता है यानि bn 0 हो जाता है और a0 और an find out करना रहता है ऐसा है ठीक है तो फिलाल even function के वज़े से bn 0 हो गया और अब four year series जो है इसमें सिर्फ दो ही चीजे निकालना है a0 और an तो four year series का formula हम यहाँ पे पहले लिख लेंगे तो therefore four year series of function f of x is तो हम यहाँ पे लिख लेंगे f of x is equal to that is a0 by 2 ठीक है plus summation n equal to 1 up to infinity then an cos of n by x by l plus अब देखो यहाँ पे bn का term यहाँ होता है summation n equal to 1 up to infinity bn sin of n by x by l देखो ऐसा होता है लेकिन अब जाहिर से बात है यहाँ पे bn 0 है हमने कहा था bn 0 है क्योंकि even function है तो ऐसे में यह bn 0 हो गया मतलब यह term आपको यहाँ लिखने की ज़रूत नहीं है नहीं तो हमें सब कुछ find out करना पड़ता था a0, an, bn हमें सब कुछ find out करना पड़ता था a0 और an put करना है तब यह series हम पूरी कर लेंगे इसको हम फिलाल equation number 1 देंगे क्योंकि हमारे पास a0 और an नहीं है तो चलो अब बारी बारी one by one a0 an find out करो पहले a0 निकालो फिर an निकालो और फिर इसमें put करो तब यह four year series complete हो जाएंगी जो यहाँ पर find out करने के लिए कहा है और problem पूरा हो जाएंगा समझ में आया यहाँ तक अब हम यहाँ पर a0 का formula लिखते है so now a0 सबसे पहले हमें a0 find out करना है तो a0 का standard formula हम यहाँ पहले लिख लेते हैं बाद में हम उसमें values put कर लेंगे तो a0 का standard formula होता है 2 by l integration of that is 0 to l then f of x into dx यह formula होता है यह standard formula है a0 के लिए इसके थूरू हमें a0 find out करना है यहाँ पे l का value put करना पड़ेंगा तो हमें यहाँ पे लिखना पड़ेंगा here l का value क्या रहेंगा here l is equal to 2 हो जाएंगा ठीक है क्योंकि अगर आप प्रॉपर यहाँ पे चेक करेंगे देखो l का value हमने 2 ले लिए क्योंकि अगर आप limit के तरफ देंगे देखो क्या दिया है limit 0 से लेके 2 यहाँ पे देखो minus 2 से लेके 2 तक देखो limit starting कहां से हो रहा है minus 2 और कहां तक जा रहा है 2 तक इसका मतलब l का value 2 है यह आपको धेन में रखना है l आपको यही से मिलता है l का value 2 है ठीक है और यह standard formula है चलो अब l का value 2 जो है वो यहाँ पूट करो f of x पूट करो और देखते है यह क्या होता है यहाँ पे भी l पूट करना है तो हम यहाँ पे लिख लेंगे that is 2 by l l याने 2 so that is 2 by 2 integration from 0 to 2 then f of x into dx ठीक है इस तरह से यह हमने पूट किये अब इसके बाद क्या करेंगे अब यहाँ पे यह integration को split करो क्योंकि f of x अगर आप properly check करेंगे limit देखो 0 से लेके 2 तक है यह important है number of students यहाँ पे गलती कर सकते है गलती नहीं होनी चाहिए देखो limit 0 से 2 है तो 0 से 2 के बीच में 0 से 2 के बीच में कितने functions आते हैं check करो तब से पहले 0 से लेके 1 जाना है और फिर 1 से लेके 2 जाना है यह देखो हम यहां लेकरे यह 2 by 2 याने 1 है इसको ignore करो अब यह देखो 0 से 2 है तो हमें step 5 चलना है पहले 0 से लेके 1 ठीक है 0 से लेके 1 और फिर 1 से लेके 2 देखो इस तरह से और फिर 1 से लेके 2 इस तरह से ठीक है 0 से लेके 1 0 से 1 और 1 से 2 तो 0 से लेके 1 तक क्या function है 0 से लेके 1 तक function है 1-x तो आपको वो यहाँ रखना है और 1 से लेके 2 तक function 0 है तो वो आपको यहाँ रखना है इसको step 5 solve करना है तो हमें इसको ऐसा लिख देते है f of x dx और f of x dx और अब हम यहाँ पे values पूट कर लेंगे 0 to 1 f of x dx 1 to 2 f of x dx चलो यहाँ पे f of x का value पूट करते हैं देखते हैं यह क्या होता है हम इसको अलग page में solve कर लेंगे ठीक है इसको अब अलग page पे solve करते हैं 0 से 1 f of x का value है 1-x तो हम यहाँ पिलिक लेंगे that is a0 find out कर रहे हैं हम लोग तो a0 equal to integration 0 to 1 f of x क्या था 1-x into dx plus integration from 1 to 2 और function है 0 into dx ठीक है बस अब इसको हमें solve करना है देखो एक बार check कर लेते हैं यह देखो यहाँ पे f of x के जगा 1-x आपको put करना है और यह f of x के जगा यह 0 put करना है ठीक है ओके और अब यह हमने put कर लिया है और अब इसको solve करो तो यह तो term 0 होगे इसको ignore करो बस इसको आपको integrate करना पड़ेंगा तो चलो इसके अंदर integration ले लेंगे तो यहाँ पे 1-x का integration तो 1 का integration हो जाएंगा x और x का integration हो जाएंगा x square by 2 और यहाँ पे limit लगा दो limit है from 0 to 1 और अब चलो limit यहाँ पे put करो ठीक है इसका integration लिखने की जरूद नहीं है 0 लिख देंगो तो भी चलेंगा तो चलो यहाँ पे limit put up करो upper limit 1 है तो lower limit 0 है तो जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे पहले upper limit put करो फिर lower limit put करो तो देखो upper limit रखते हैं 1-1 by 2 यह हो गया upper limit ठीक है यह हमने लिखे है upper limit minus lower limit put करो तो 0-0 by 2 इस तरह से और अब यह क्या रहेंगा यह तो 0 है इग्नोर करो इसको और अब यह 1-1 by 2 यहने 1 by 2 तो finally हमने क्या मिल गया हमें a0 मिल चुका है क्या a0 मिला है that is 1 by 2 तो 4-year series में put करने के लिए a0 चाहिए था देखो यहाँ पे हमें a0 put करना है तो a0 हमने find out कर लिए क्या आया 1 by 2 और अब क्या हमें find out करना है अब हमें चलो अब an find out करना है चलो an का formula लिखते हैं बिल्कुँ step 5 चलेंगे आपको जल्द बाजी करने की जरूरत नहीं है पूरा समझ में आना चाहिए तो अब हम यहाँ लिखेंगे an का formula now an तो now an formula है that is 2 by l integration of integration from 0 to 2 then f of x ठीक है और यहाँ पे cos of cos of that is n by x by l into dx तो यह हमने formula लिख लिया है ठीक है यह standard formula है an का बस इसका हमें use किया है और अब यहाँ पे value put up करो l का l का क्या value है l का value है 2 ठीक है तो यहाँ पे भी 2 आएंगा यहाँ पे भी 2 आएंगा और यह जो limit है जो 0 to 2 है इसको split करो 0 to 1 अलग करो and 1 to 2 अलग करो जैसा हमने यहाँ पे किये थे बिल्कुल उसी तरह से तो यह हम यहाँ लिख लेंगे 2 by 2 क्योंकि l का value 2 है और अब यहाँ पे देको limit हम split करने वाले है तो इसको curly bracket में लिखते है integration from 0 to 1 f of x into cos of यहाँ पे n by x by 2 क्योंकि l का value 2 है into dx ठीक है plus integration from 1 to 2 into again f of x cos of n by x by 2 into dx ठीक है अब यहाँ पे देको 0 to 1 and 1 to 2 तो 0 to 1 में f of x याने function क्या था और 1 to 2 f function क्या था वो हमें लिक ना है तो वही जो इसके पहले हमने यूज किये देको इसके पहले हमने यहाँ पे already use किये देखो यह है और यह है ठीक है ना 0 to 1 के लिए 1 minus x है and 1 to 2 के लिए 0 है एक बार check कर लेते हैं यह देखिए 0 to 1 के लिए function है 1 minus x and 1 to 2 के लिए function है 0 बस उसका हमें यहाँ पे use करना है यहाँ पे 1 minus x रखो वहाँ 0 रखो तो देखो यह क्या होता है ठीक है यह तो यह 2 by 2 अब लिखने की ज़रोत नहीं है तो यह है integration from 0 to 1 और यह 1 minus x into cos of n pi x by 2 into dx और यह तो पूरा 0 हो जाएंगा क्योंकि f of x 0 है तो इधर 0 लिखो कोई दिक्कत नहीं है और अब हमें इसको integrate करना है अब इसको integrate करने के लिए आपको जो है successive integration by parts का formula पता होना चाहिए अगर आप यहाँ पे successive integration by parts नहीं use करोंगे only integration by parts use करोंगे तो भी चलता है आप चाहे तो step 5 solve को कोई दिक्कत नहीं है ठीक है क्योंकि यहाँ पे गल्ती हुई तो पूरा problem आगे रॉंग हो जाएंगा तो यह गल्ती यहाँ पे generally होती है क्योंकि integration by parts है ना इसलिए तो यह first term यह second term first term है 1 minus 6 और second term है cos of bracket ठीक है तो चलो यहाँ पे हम an निकालना शुरू करते तो फटा सा लंबा जाएंगा इसलिए हम इधर से लिखते है ठीक है so an is equal to तो सबसे पहले first term first term है 1 minus 6 into integration of second तो यह second term का integration मतलब cost का integration तो cost का integration होता है sin of sin of n pi x by 2 और divided by यहाँ पे x का coefficient क्या है x का coefficient n pi by 2 वो नीचे में हैंगा that is n pi by 2 यह सबसे important है यहाँ पे गलती नहीं होनी चाहिए x का coefficient n pi by 2 वो denominator में आ गया है जैसे आपको पता है cos 2x cos 2x का integration क्या होता है sin 2x by 2 sin 2x by 2 तो x का coefficient 2 है न तो 2 वो नीचे में आया बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे limit लगा देंगे from 0 to 1 ठीक है इसको एक अलग ले लेंगे तो first term into integration of second अब minus integration integration के बाद आपको यहाँ लिखना है differentiation of first term first term का differentiation तो 1 minus x का differentiation हो जाएगा 0 minus 1 तो हम यह अलग लेंगे 0 minus 1 ठीक है into integration of second term यह second term का integration तो यह cos का integration फिर से sin of यहाँ पे n pi x by 2 divided by यहाँ पे again n pi by 2 जैसे इसके पहले हुआ बिल्कुल उसी तरह से ठीक है और यहाँ पे into dx ठीक है इस तरह से एक और बार इधर integration होगा ओके ओके यह first term into integration of second minus integration differentiation of first into integration of second यह हमने integration by parts का formula यूज की है ठीक है अब बस यह step को solve करो फिर जो है upper limit lower limit जो है वो put करो फिलाल यह जो term है यह पूरा azds लिख लेंगे तो azds लिखने के लिए हम इसको copy कर लेते हैं ठीक है ताकि जल्दी से यह हो जाए तो यह देखो यह हमने यहाँ पे लिख दिया है और cos of यहाँ पे n pi x by 2 और denominator में जो है फिर से n pi by 2 आएंगा तो नीचे अल्रेडी n pi by 2 है उपर से एक और n pi by 2 आएंगा तो वो यहाँ पे multiply हो जाएंगा तो आप यहाँ पे n square pi square by 4 ऐसा लिखो या तो n pi by 2 whole square ऐसा लिखो कोई दिक्कत नहीं है तो हम यहाँ पे n square pi square by 4 ऐसा लिखते हैं ठीक है चलेंगा और अब यहाँ पे limit लगा देंगे from 0 to 1 और अब देखो हमने पूरी तरह से integrate कर लिया है लेकिन अभी तक यह complete नहीं हुआ क्योंकि अब हम यहाँ पे limit put up करना है upper limit 1 है lower limit 0 है यहाँ पे पूट करना है यहाँ पे पूट करना है और यह limit x की है मतलब जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे पहले upper limit 1 आएंगा फिर वहाँ पे lower limit 0 आएंगा तो चलो अब हम यहाँ पे limit put कर लेंगे तो यहाँ पे हम पहले x से वहाँ पर 1 रखो, देखो, यहाँ पर 1 आएंगा, यहाँ पर 1 आएंगा, तो यह हो जाएंगा, 1-1, then sin of, यहाँ पर n pi by 2, और denominator में, n pi by 2, ठीक है, बाद में यह term 0 हो जाएंगा, तो यह हो गया by using upper limit, minus, अब यही by using lower limit हमें लिखना है, तो 1-0, ठीक है, then यहाँ पर sin of, यहाँ पर x की value 0 पुट कर देंगे, तो यह 0 by n pi by 2, इस तरह से यह देखो, हमने upper limit और lower limit दोनों यहाँ पर पुट अप कर लिए है, upper limit minus lower limit, और अब यहाँ पर यह पुट करो, तो यह minus जो है, आप चाहे तो पहले बाहर लेलो, और अब आप यहाँ पर upper limit, lower limit पुट करो, तो हम यहाँ पर पुट कर लेंगे, upper limit हम यहाँ रखेंगे, cos of n pi by 2, ठीक है, cos of n pi by 2 by n square pi square by 4, ठीक है, यह हो गया upper limit, और अब यहाँ पर lower limit पुट अप करेंगे, minus cos of 0 by n square pi square by 4, तो ये इस तरह से हमने यहाँ पर लिमिट, लोर लिमिट पूरे इसमें पुट कर लिया है, अब इसको solve करो, जब तक ये solve हो रहा है, इसको solve करो, इसके तरू एक fix value हमें मिल जाएंगी, और फिर वो जो value रहेंगी, वही हमारा an रहेंगा, फिर उसका हम use करने वाले हैं, अब यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, थोड़ा से इसको उपर कर लेते हैं, ताकि यह पूरा हो जाएं, चलो देखते हैं, यह क्या होगा, तो यहाँ पर देखो, यह 1-1, यह 0 है, मतलब यह पूरा term 0 होता है, तो मतलब यह भी पूरा term 0, तो यह पूरी तरह से 0 हो चुका है, उसक क्या बचा, cos of, क्या बचा, n pi by 2, और यह cos 0, cos 0 यानि 1 होता है, तो इस तरह से, cos 0, 1, and sin 0, 0, यह धहन में रखना, अब यह term यहाँ पर इग्नोर करो, यह 4 को उपर shift करो, तो यह हम ऐसा लेंगे, minus 4 by, n square, pi square, ठीक है, और यह as it is, रखो, यहाँ पर, cos of, n pi by 2, minus of 1, और अब ह तो यह हम लिख लेंगे, 4 by, n square, pi square, minus से multiply कर लेंगे, तो यह ऐसा हो जाएंगा, 1 minus cos of, n pi by 2, यह ऐसा हो जाएंगा, ठीक है, अब यह 1 minus cos of, n pi by 2, यहाँ पर फार्मूला लगा, 1 minus cos theta का, फार्मूला क्या है, चलो, फार्मूला यहाँ लिखके देते है, अगर आपके पास फ cos of theta का формulा, यह होता है, 2 sin square theta by 2, यह formula होता है, उसका हम यहाँ पर used करेंगे, यह formula, 1 minus cos theta का formula, that is, 2 sin square theta by 2, यह जो bracket है, यह as a theta है, ऐसा मान के चलो, 1 minus cos theta, ऐसा, तो देखो, वो formula हम use करेंगे, तो यह क्या बनता है, तो हम यहाँ लेंगे, 2 by, यह पहले से 4 है, तो 4 by, यह n² pi² ठीक है? और अब इसके जगह हम यहाँ 2 sin² theta by 2 ऐसा लिखना है तो हम यहाँ लिख लेंगे सबसे पहले 2 उसके बाद sin² फिर क्या लिखना है theta by 2 theta यानि यह पूरा bracket है तो हम यहाँ लिख लेंगे that is n pi by 2 divided by 2 यह ऐसा हो जाएंगा यह important है यहाँ पर गलती नहीं होनी चाहिए ठीक है? अब यह जो 2 है यह बाहर ले लो तो यहाँ पर यह 8 हो जाएंगा और यह 2 जो है वो नीचे मेरे लो तो वो 4 हो जाएंगा तो finally हमें an यहाँ पर मिल जाएंगा therefore an का last यह हमें मिल रहा है 8 by n² pi2 ठीक है? into 8 यहाँ पर यह 4 to the 8 हो गया sin2 यहाँ पर हम लेक लेंगे sin2 और यह यहाँ पर n pi by 4 इस तरह से तो यह finally हमें क्या मिला यह finally हमें यहाँ पर an मिल चुका है हमने आपको कहा था कि a0 an हमें find out करना है तो a0 और an यह हमने find out कर लिए अब आपको क्या करना है अब आपको a0 और an का value equation number 1 में put करना है देखो यह अभी थोड़ा सी इसको छोटा कर लेते हैं ताब कि आपको दिखे कि हमने अभी तक क्या क्या किया है देखो यह step में यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह हमने a0 find out किये थे ठीक है यह था a0 ठीक है जो कि आया 1 by 2 और यह है an जो अभी अभी हमने find out किये अब इसको उठा के देखो हम first page में जाते हैं देखो अभी इसको उठा कि यह equation number 1 में put करना है यहाँ पर a0 का value put करो यहाँ an का value put करो तो हमारी 4-year series जो है वो यहाँ पर तयार हो जाएंगे तो यह equation number 1 में हम put करेंगे यह हम यहाँ लिख लेंगे put a0 and an in equation 1 तो देखो equation number 1 में हम put करेंगे तो equation number 1 क्या था पहले हम वो लिख लेंगे equation number 1 ऐसा था f of x is equal to a0 by 2 then plus summation of n equal to 1 up to infinity then यहाँ पर था an cos of n by x by l तो यह देखिए यह हमने formula लिख लिख लिया है देखो यही formula जो equation number 1 में हमने लिखे थे यह formula हमने यहाँ पर लिखा है और अब चलो यहाँ पर values put up करेंगे a0 और an का value हमें पता है तो हम यहाँ लिख लेंगे therefore f of x is equal to a0 क value 1 by 2 यह देखिए find out किये है 1 by 2 और an का value अब हमें यह put करना है तो चलो हम put करेंगे तो यह plus summation n equal to 1 ठीक है summation का summation के base में n equal to 1 up to infinity an का value क्या था 8 by n square pi square then sine square और n pi by 4 ऐसा था एक बार चेक कर लेंगे यह देखिए 8 n square pi square sine square n pi by 4 वो हमने यहाँ लिख दिये ठीक है और into फिर cos of यह है n pi x by l का value यहाँ पर रख दो 2 यह देखो ठीक है तो इस तरह से values put up कर लिए इसमें एक काम करेंगे जो यहाँ पर यह constant है इसको बाहर लेंगे ठीक है constant को बाहर लेंगे और यह 1 by 2 का जो 2 है वो नीचे ले तो यह हम यहाँ लिख लेंगे therefore f of x is equal to यह 1 by 4 हो गया plus अब यहाँ पर constant क्या है तो 8 by pi square constant है तो यहाँ लिख लो 8 by pi square और अब बाकी का सब कुछ जो है वो अंदर ही रखना है then summation n equal to 1 ठीक है n equal to 1 up to infinity और अब यहाँ पर क्या है 1 by n square है ठीक है और then है sin square वाला term जो की है n pi by 4 और फिर है cos वाला term जो की है n pi x by यहाँ पर 2 तो इस तरह से finally यह हमने 4 year series यहाँ पर का 4 year series के लिए जो solution चाहिए था वो हमने निकाल लिया है बस नीचे statement में लेक लेंगे this is the required solution this is the required solution और finally problem यही complete हो गया उमीद करते हैं कि यह पूरा problem आपको समझ में आया होगा इसमें क्य क्या क्या important था यह समझना बहुत जरूरी है देखो सबसे पहले यह problem जो है वो number of times exam में आ चुका है तो इसकी practice आपको करना चाहिए देखो इतने बार exam में है इसको start देते हैं ठीक है और सबसे पहले जो है हमने sketch के through graph के through हमने यह पता कि यह कि given function even function है यह odd function है तो even function है तो bn 0 हो गया हमें just us 0 और सी 0 और अन निकालना था क्योंकि हमें यह formula में फूट करना है तो अड़ हमने 0 का value हमने निकाल है यह हैं पर यह देखो अचल का value पहले 1 बाइ 2 निकाले फिर हमने अन यहां पे Oregon 5 और सबसे इंपोर्टन था अ और अ को निकालते समय यहां पे integration by parts का formula हमन AN निकाले और एक बार A0 AN निकल गया तो उसको हमने equation number 1 जो starting में था formula उसमें हमने put किये और put करने के बाद just आपको ये जो solution मिला यही हमारा required solution है इसके थुरू आप आसानी से 4-year series जो है वो बना सकते हैं आपको पूरी series तयार करने तो वो 100% वहाँ पे वो solve हो जाए तो ये था 4-year series ये unit का problem number 6 इसके पहले के 5 problems वो भी आपको study कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी number of problems cover करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से practice हो जाए तो मिलते हैं next video में thank you very much